आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, ये आपने सुना तो होगा, लेकिन आज इसका एक प्रैक्टिकल इंडियन एग्जांपल आपको बताता हूँ। साल था 1943, वर्ल्ड वॉर अपने चरम पर था और भारत की ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपनी सेना को सपोर्ट करने के लिए यहाँ से बहुत सारा अनाज या तो यूरोप भेज दिया था या उसे गोडाउन में बंद कर दिया था। और उसी साल भारत में भारी अकाल पड़ा और चावल की बहुत ज्यादा किल्लत हो गई। और चूंकि चावल नहीं मिल रहा था इसलिए इडली, जो बहुत सारी स्टेट्स में स्टेपल ब्रेकफास्ट है, लोग नहीं बना पा रहे थे। तब कर्नाटका की फेमस फूड चेन MTR के फाउंडर यज्ञ नारायण ने सोचा कि क्यों ना इडली चावल से ना बनाकर गेहूं की सूजी से बनाई जाए, और इस तरह शुरुआत हुई rava idli की। आप शायद ये नहीं जानते होंगे कि वर्ल्ड वॉर 2 में 87,000 इंडियन सोल्जर्स भी मारे गए थे ब्रिटिशर्स की ओर से लड़ते हुए, वो भी यूरोप, अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया में। उन्हीं की याद में दिल्ली में इंडिया गेट बनाया गया। मुझे पर्सनली वॉर हिस्ट्री में बहुत इंटरेस्ट है, अगर आप भी सुनना चाहते हैं द्वितीय विश्व युद्ध की पूरी दास्तां तो इस किताब पर सुन सकते हैं कुकू FM पर, जिसका सालाना सब्सक्रिप्शन है मात्र 399। अगर आप ये कोड यूज करेंगे तो वो भी आपको मिल जाएगा 50% डिस्काउंट पर। Link in pinned comment.